नमस्कार दोस्तों, Digital India Tech में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके railway JE में इलेक्ट्रॉनिक्स एंड एलाइड इंजीनियरिंग में जो आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग Amplifier टॉपिक है। तो इस वीडियो में हम Amplifier का हर एक टॉपिक को कवर करेंगे। आपके Amplifier से जितने भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं, मैं हर सब कुछ आपको बताने वाला हूं इस वीडियो को। तो दोस्तों आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। साथ ही दोस्तों अभी तक इससे पहले के जो सिलेबस के अकॉर्डिंग मैंने आपको वीडियो प्रोवाइड करा चुके हैं, जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। अदरवाइज मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप इलेक्ट्रॉनिक्स में टेक्निकल के थ्योरी सेक्शन की वीडियो को और General Science के थ्योरी सेक्शन के वीडियो को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों अभी तक जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। बात करते हैं Amplifier के बारे में। तो Amplifier क्या होता है? Amplifier is a device which increase power level of its input signal. तो जो Amplifier क्या करता है, अपना जो इनपुट सिग्नल होता है उसको इंक्रीज कर देता है, उसके पावर लेवल को बढ़ा देता है, तो उसको क्या कहते हैं हम, Amplifier। Amplifier क्या है, जो कि इनपुट सिग्नल के पावर लेवल को इंक्रीज कर दे रहा है, बढ़ा दे रहा है, उसको कहते हैं हम Amplifier। And amplifier accept law of conservation of energy. तो जो आपका Amplifier है किस पर सिद्धांत पर वर्क करता है, अगर कभी-कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो ये होता है law of conservation of energy के। ठीक है दोस्तों, तो Amplifier क्या है, जो इनपुट सिग्नल के पावर लेवल को इंक्रीज कर रहा है और law of conservation of energy पर ये वर्क कर रहा है। तो अब हम Amplifier के बारे में कुछ देखते हैं। तो जो Amplifier है, माना कोई इनपुट है पी आई, Amplifier लगा दिया, आउटपुट मिल रही है पी ओ, जैसे पी जीरो पी नॉट, इसे कुछ भी आप पढ़ सकते हैं। तो आउटपुट यानी कि गेन क्या होगा, गेन को हमने ए से रिप्रेजेंट किया है, ठीक है, power gain A P, output upon input. Gain क्या होता है, output value upon input value. तो आउटपुट अपॉन इनपुट जो कि कितने आती है, एक से ज़्यादा आती है। ठीक है, कितनी आती है, एक से ज़्यादा, क्योंकि ये आपके इनपुट लेवल को एम्पलीफाई करके बढ़ा दे रहा है, और जब बड़ी वैल्यू अपॉन छोटी वैल्यू होगी तो ये क्या आएगी, हमेशा एक से ज़्यादा। ठीक है, तो आपका क्वेश्चन यही बनता है। एक तो जो आपका गेन होता है वो क्या होता है, आउटपुट अपॉन इनपुट। उसके बाद इसके लॉग में क्वेश्चन बनते हैं, यानी कि डीबी में बताना है। तो आउटपुट पावर गेन डीबी में क्या होता है, ये होता है टेन लॉग बेस में टेन, और ये क्या है, पावर गेन। ठीक है, पावर गेन है, बेस में क्या है टेन, और यहाँ भी क्या है मल्टीपल में टेन लॉग टेन। उसके बाद जब हम वोल्टेज की बात करते हैं, वोल्टेज गेन डीबी में ट्वेंटी लॉग टेन ए बी यानी कि वोल्टेज गेन, और जब करंट की बात करते हैं तो ट्वेंटी लॉग टेन ए आई यानी कि करंट गेन। दोस्तों आपको यहाँ याद रखना है, इससे क्वेश्चन बहुत बनते हैं। अगर वोल्टेज गेन और करंट गेन की बात हो तो दोनों में ट्वेंटी लॉग टेन बेस है और जब पावर गेन की बात की जाए तो यहाँ पर है टेन लॉग टेन, ठीक है। तो यहाँ पर आपके इस तरह से दो या तीन क्वेश्चन इनसे बन जाते हैं। उसके बाद आपके सामने एक एग्जाम्पल लिया है। एग्जाम्पल में मैंने दो माइक्रोवाट की पावर दी है, दो माइक्रोवाट की पावर दी है। आपका Amplifier लगाया है जिसका डेसिबल में गेन दिया है सिक्सटी डीबी, सिक्सटी डीबी डेसिबल में गेन दिया है। हमें आउटपुट पावर निकालनी है। तो डेसिबल में पावर गेन के लिए फॉर्मूला क्या होता है, पावर इंटू डेसिबल में, तो जो कि सिक्सटी डीबी दी है। उसके बाद फॉर्मूला होता है टेन लॉग टेन और क्या होता है आउटपुट अपॉन इनपुट, यानी कि P zero upon P I. तो मैंने यहाँ पर डायरेक्ट लिख दिया है P zero upon P I की वैल्यू दी है टू माइक्रोवाट। इतना क्लियर है दोस्तों, ठीक है। फॉर्मूला होता है डीबी में पावर गेन जो कि सिक्सटी दिया है, ten log output upon input की वैल्यू ये दी है टू माइक्रोवाट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमने सॉल्व किया six equal to ten log ten P upon ये, तो जब यहाँ से लॉग हट जाता है, हटता है तो यहाँ पर कितना टेन की पावर बेस पहुँच जाता है। तो ये हो गया आपका सॉल्व करने पर वैल्यू कितनी आई, टू what. यहाँ आप देख सकते थे कितनी पावर कम थी, टू माइक्रोवाट में, और यहाँ पर कितनी हो गई टू what में। तो बेसिकली आप देख रहे हैं इसने Amplifier ने इनपुट के जो पावर थी उसके लेवल को बढ़ा दिया है। तो Amplifier क्या करता है, पावर के लेवल को बढ़ाता है। तो ये था आपका Amplifier. तो दोस्तों इस Amplifier में अब अगर आप अलग-अलग स्टेज जोड़कर भी इसके आउटपुट लेवल को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। अभी हमने यहाँ पर एक स्टेज लगाई थी तो यहाँ पर जो उसकी आउटपुट मिली है टू what. हम चाहते तो दूसरी एक और, अ, Amplifier लगा देते, पावर लेवल को जो बढ़ा देता, और एक और तीसरी अपने हिसाब से अगर आपको जितना गेन चाहिए उस हिसाब से आप इतने अकॉर्डिंग उसके Amplifier को एडजस्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा लगा सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं यही आरसी कपल्ड Amplifier के बारे में। आरसी Amplifier जो कपल्ड Amplifier होता है ये क्या होता है, Amplifier जो होते हैं अलग-अलग तरह के, अलग-अलग साइड में उन्हें लगाना, उनको हम किस तरह से जोड़ें उसकी ये मेथड होता है आरसी कपल्ड Amplifier, ठीक है। ये किसके लिए वर्क करता है, ये होता है ऑडियो फ्रिक्वेंसी वोल्टेज Amplifier है। आरसी कपल्ड Amplifier क्या है, ऑडियो फ्रिक्वेंसी वोल्टेज Amplifier, और ये फ्रिक्वेंसी रेंज क्या है, 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज, यानी कि ये कौन सी रेंज होती है, वॉइस फ्रिक्वेंसी की रेंज होती है। आपके सामने एक फिगर दिया है जो कि एक ट्रांजिस्टर का होता है आर वन are to, और जो आर सी क्या है, कपलिंग कैपेसिटर है। यहाँ पर एक बाईपास कैपेसिटर भी लगेगा आर ई, ठीक है। यहाँ पर एक, अ, जो, अ, कैप-, कपलिंग कैपेसिटर लगता है, सॉरी, यहाँ पर लगेगा आपका सी ई, ठीक है। सी यहाँ पर एक लगाते हैं जिसको बोलते हैं हम बाईपास एमीटर कैपेसिटर, ठीक है, कपलिंग कैपेसिटर होता है ये भी। तो इस फिगर में आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर एक जो सीसी लगाया है इसके बाद तो यही है हमारा क्या, आरसी कपल्ड, यानी कि इसको बोलते हैं कपलिंग कैपेसिटर। तो इसके बाद ही हम क्या करते हैं, एक दूसरी डिवाइस लगाते हैं, यानी कि दूसरा Amplifier लगाते हैं। तो एक तो ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तो मतलब अलग अलग जोड़ कैसे रहे हैं इस कपलिंग कैपेसिटर के द्वारा, इसलिए इसको नाम दिया गया है क्या, आरसी कपल्ड Amplifier. ठीक है, तो अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा बनते हैं, तो उनके बारे में हम सीधा बात कर लेते हैं। तो दोस्तों ये क्या है RC coupled amplifier? It is a small signal amplifier, audio frequency amplifier है ना, ये स्मॉल सिग्नल Amplifier है। तो जो आपका स्मॉल सिग्नल Amplifier है ये किस रेंज पर वर्क कर रहा है, 20 हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन इससे बनते हैं किस फ्रिक्वेंसी पर ये वर्क करता है, तो आपका हिसाब से ये आंसर हो गया। ठीक है, उसके बाद एक सिंगल स्टेज जो आरसी कपल्ड Amplifier है वो इंट्रोड्यूस करता है 180 फेज शिफ्ट। कैसे करता है दोस्तों, ये एक सिंगल एक single RC coupled phase shift है जो आपका Amplifier है, ये किस मोड में है, ये सीई मोड में वर्क करता है। ठीक है, तो सीई मोड में हमें फेज शिफ्ट मिलता है 180, इसलिए जो आपका जो सेकंड पॉइंट है single stage RC coupled amplifier introduce करता है 180 फेज शिफ्ट को। उसके बाद इसमें सी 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 लगा होता है जिसको बोलते हैं हम कपलिंग कैपेसिटर, और इसे कहते हैं डीसी ब्लॉकिंग कैपेसिटर, क्योंकि आपको पता है जो कैपेसिटर होता है वो डीसी को ब्लॉक करता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं हम डीसी ब्लॉकिंग कैपेसिटर और कपलिंग कैपेसिटर। अब दोस्तों ये क्या करता है, यहाँ पर कोई सिग्नल दिया, उसको वेरीफाई किया यानी कि एम्पलीफाई किया, एम्पलीफाई करने के बाद उसके लेवल को बढ़ा देता है। लेवल बढ़ाने के बाद अगर दूसरी स्टेज यहाँ पर लगी हो, दूसरी स्टेज अगर यहाँ पर लगी होती है तो ये कैपेसिटर, कपलिंग कैपेसिटर क्या करता है, उसमें से जो एसी सिग्नल होता है उसको पास कर देता है, ताकि वो नेक्स्ट लेवल में जाकर उसको और एम्पलीफाई करना हो तो वो कर सके, और उसमें जो डीसी होता है उसको ब्लॉक कर देता है। तो कपलिंग कैपेसिटर का काम क्या है, एसी को पास करना, डीसी को ब्लॉक करना। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है सीई होता है एमिटर बाईपास कैपेसिटर। जो सीई अभी मैंने बताया था कहाँ लगा होता है, ये है यहाँ पर लगा है। ठीक है, क्या है ये सीई, एमिटर बाईपास कैपेसिटर है। इसका यूज़ क्या होता है, it is use to avoid unwanted negative feedback को कम करना है, उसे यानी कि हटाना होता है इसका काम। ठीक है, तो ये होगा इसके कुछ पॉइंट। अब इससे कुछ पॉइंट्स बनते हैं जो कि अगर आपके एग्जाम में आएंगे तो आप I hope कर सकते हैं। तो उसके बाद हम बात करने वाले हैं इसके जो फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स कैरेक्टरिस्टिक है उसके बारे में हम बात देखते हैं। तो दोस्तों इसका जो फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स है, fall of gain at low frequency, low frequency पर इसका लगभग गेन ऐसे बनता है। ठीक है, लो फ्रिक्वेंसी पर इसका जो गेन कम होता है वो किसके कारण होता है, वो होता है कपलिंग कैपेसिटर। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि आरसी कपल्ड Amplifier में जो लो फ्रिक्वेंसी पर आपका गेन कम होता है तो किसके कारण होता है, तो वहां पर ऑप्शन मिलेगा कपलिंग कैपेसिटर, बाईपास कैपेसिटर और भी कुछ जंक्शन कैपेसिटर या इनमें से कोई नहीं। तो वहां पर आपका सही आंसर होगा कपलिंग कैपेसिटर। लो फ्रिक्वेंसी पर आपका जो गेन कम होता है किस वजह से, कपलिंग कैपेसिटर के कारण। उसके बाद नेक्स्ट है लो फ्रिक्वेंसी ऑपरेशन है।
Low frequency operation of amplifier is limited by CC, ठीक है। लो फ्रिक्वेंसी ऑपरेशन किसके द्वारा लिमिटेड किया जाता है? सीसी, और मेनली किसके कारण? सी। ये क्या है? बाईपास कैपेसिटर। उसके बाद इन मिड फ्रिक्वेंसी रीजन में आपका जो कर्व बनता है उसमें इस तरह बनता है, ठीक है। मिड फ्रिक्वेंसी रीजन ये low frequency region, high frequency region और मिड, मिड फ्रिक्वेंसी रीजन। तो मिड फ्रिक्वेंसी रीजन में इसमें जो फ्रिक्वें कर्व है वो क्या मिलता है? एकदम फ्लैट। तो यहाँ पर in mid frequency region voltage gain of amplifier is independent of frequency. Voltage gain frequency से इंडिपेंडेंट होता है। In this region all coupling capacitor will be treated as AC short, यानी कि शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करते हैं जितने भी कपलिंग कैपेसिटर लगे होते हैं। यहाँ पर जो गेन मिलता है वो हमें क्या मिलता है? कांस्टेंट मिलता है, फ्लैट मिलता है। तो दोस्तों ये था क्या? आरसी कपल्ड Amplifier, ठीक है। और इसका जो cut off frequency are also called as three D V frequency. इसमें जो कट ऑफ फ्रिक्वेंसी होती है उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं थ्री डी वी फ्रिक्वेंसी या हाफ पावर फ्रिक्वेंसी। एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कट ऑफ फ्रिक्वेंसी को हम क्या कहते हैं, तो बोलते हैं थ्री डी वी फ्रिक्वेंसी या half power frequency. At cut off frequency पर जो गेन रिड्यूस होता है वो root two by maximum, maximum gain का रूट टू गुना, ठीक है, और जो कि क्या हो जाता है सत्तर दशमलव सात परसेंट हो जाता है मैक्सिमम गेन का, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है in terms of DV gain reduces by three D V and power become half, जो कि अभी मैं बताया थ्री डी वी फ्रिक्वेंसी पर आपका जो क्या है पावर हाफ पावर फ्रिक्वेंसी, यानी कि इसका जो पावर है वो क्या सी हो रही है, हाफ हो रही है। तो दोस्तों ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सारे आप अच्छे से पढ़ लीजिए, सुनिए, और इनसे आपके एग्जाम में जरूर क्वेश्चन बनते हैं। तो अब हम बात करने वाले हैं बैंडविड्थ के बारे में। बैंडविड्थ क्या होती है? Range of input signal, frequency over which gain of amplifier almost constant, उसको क्या कहते हैं हम? बैंडविड्थ। और बैंडविड्थ क्या होती है? Higher frequency minus lower frequency equal to bandwidth. और बैंडविड्थ क्या जो यूनिट होती है वो होती है हर्ट्स, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है इसका, amplifier are connected in cascaded to get larger gain bandwidth product, ठीक है। लार्जर गेन बैंडविड्थ प्रोडक्ट के लिए Amplifier को कैस्केडेड में कनेक्ट किया जाता है। कैस्केडेड मतलब एक स्टेज, दूसरी स्टेज, तीसरी स्टेज, फोर्थ स्टेज, इस तरह जो कनेक्ट करते हैं उसको कहते हैं कैस्केडेड स्टेज, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है बीजेटी वर्क करता है कैसा? बैंड पास फिल्टर की तरह। Act as low pass filter की तरह कब वर्क करता है? जब frequency region, high frequency region में ये वर्क करता है लो पास फिल्टर, और लो फ्रिक्वेंसी रीजन में वर्क करता है हाई पास फिल्टर की तरह। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चंस बनते हैं। तो बीजेटी का हो गया act as low pass filter in high frequency region, act as high pass filter in low frequency region. अब जो आपका सिंगल स्टेज Amplifier है at lower cut off frequency will be provide 225 phase shift. मतलब लोअर जो कट ऑफ फ्रिक्वेंसी होती है इस पर कितने फेज शिफ्ट का, कितने का फेज शिफ्ट करती है ये 225 का, यानी कि 225। तो इसके बारे में अभी देख लीजिए, सिंगल स्टेज होता हो और डबल स्टेज हो। तो लोअर फ्रिक्वेंसी पर सिंगल स्टेज 225, डबल स्टेज 45 डिग्री, हायर फ्रिक्वेंसी पर 135 डिग्री का और डबल स्टेज पर माइनस फोर्टी फाइव डिग्री का फेज शिफ्ट करती है। ठीक, कौन, जो आपके Amplifier है। तो ये हो गया आपका इसका। अब बात कर रहे हैं multi stage amplifier. Multi stage amplifier जैसा कि अभी मैंने बताया रिक्वायरमेंट क्या होती है, अगर आपको इसके पावर लेवल के गेन को बढ़ाना है, वोल्टेज लेवल के गेन को बढ़ाना है, करंट लेवल के गेन को बढ़ाना है, अगर हम इसके गेन को बढ़ाने की बात कर रहे हैं, अगर हमें वन स्टेज से इसका गेन नहीं मिल रहा है, ठीक, जितना हम चाहते हैं, तो एक और स्टेज जोड़ दीजिए, और नहीं मिल रहा है तो एक और स्टेज जोड़ दीजिए, और ये स्टेज हम तब तक जोड़ते हैं जब तक हमें अपना गेन नहीं मिल जाता अपने रिकॉर्डिंग। ये होता है मल्टी स्टेज Amplifier. तो जैसा कि अभी मैंने सपोज किया यहाँ पर हमने तीन स्टेज ली है, जिसका वोल्टेज गेन ये करंट गेन, सेकंड का voltage gain current gain, third का वोल्टेज गेन करंट गेन, ठीक है। तो टोटल वोल्टेज गेन क्या होता है, टोटल वोल्टेज गेन फर्स्ट का वोल्टेज गेन इंटू सेकंड का वोल्टेज गेन इंटू थर्ड का वोल्टेज, और ऐसे ही जितने होते हैं अप टू इनफाइनाइट। तो वोल्टेज गेन यहाँ से आपका एक न्यूमेरिकल बनता है। क्या अगर फर्स्ट स्टेज का वोल्टेज गेन 10, दूसरे का 20 और तीसरे का 30 वोल्टेज गेन है वोल्ट, तो इसका जो फाइनल वोल्टेज गेन कितना होगा। तो क्या करना है आपको, तीनों का मल्टीप्लाई, यानी कि थ्री टू जा सिक्स और तो ये हो जाएगा आपका 6000, ठीक है, 6000 वोल्ट। तो ये हो गया आपका क्या इसका वोल्टेज गेन। तो करंट गेन भी ऐसा ही और power gain voltage into current. उसके बाद अब इसमें जो क्वेश्चन बनता है आपका लॉग से, आपका जो अगर इसमें लॉग्स में क्वेश्चन दिया है कि आपका वोल्टेज गेन 20 डीबी, 30 डीबी या 60 डीबी, तो कैसे करना है तो मैं आपको बताता हूँ। ये वोल्टेज गेन था, यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर हमने लॉग लिया 20 लॉग, ठीक है। यहाँ पर अगर हम लॉग लेते हैं, यहाँ पर लॉग लिया तो दोनों साइड लॉग करने के पर क्या इन्हें अलग अलग डिवाइड कर दिया। और ये क्या है, ये अभी हमने देखा था, ये किसका फॉर्मूला होता है, वोल्टेज गेन का डीबी में। तो ये फर्स्ट वाला वोल्टेज गेन का डीबी में, सेकंड वाला वोल्टेज गेन का डीबी में, थर्ड वाला वोल्टेज गेन का डीबी में। इस प्रकार हम जो देखते हैं क्या कि जो वोल्टेज गेन डीबी में मिलता है वो समेशन मिलता है जितनी भी आपकी Amplifier लगे हो। तो अगर फर्स्ट स्टेज का Amplifier का गेन दिया है टेन डीबी, उसका ट्वेंटी डीबी और नेक्स्ट का थर्टी डीबी, तो कितना हो जाएगा थ्री टू फाइव और वन टेन, यानी कि सिक्सटी डीबी इसका टोटल गेन हो जाएगा। ये क्या हो गया डीबी में, और डीबी में ऐड करते हैं और नॉर्मली वोल्टेज में दिया हो तो क्या करेंगे मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। उसके बाद आरसी कपल्ड Amplifier जो कि बताया वोल्टेज एम्पलीफिकेशन के लिए यूज़ करते हैं, ट्रांसफार्मर कपलिंग पावर Amplifier के लिए यूज़ करते हैं, और डायरेक्ट कपलिंग करते हैं किसके लिए use, for DC, DC amplifier and instrumentation जो Amplifier होते हैं उनमें यूज़ करते हैं हम कौन सी, डायरेक्ट कपलिंग।
तो अब हम देखने वाले हैं मल्टी स्टेज जो Amplifier है, जो अलग-अलग उसमें स्टेज जोड़ देते हैं, उनका जो फ्रिक्वेंसी कर्व है वो किस प्रकार बनता है और उसकी जो बैंडविड्थ होती है क्या। तो दोस्तों जो उसका जो कर्व है वो इस तरह बनता है, और जो मैंने आपको बताया था मैक्सिमम फ्रिक्वेंसी का रूट टू गुना क्या होता है ये, ठीक है। तो इसकी ये क्या है, लोअर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी है, और यहाँ पर क्या है, ये cut off higher cut off frequency. इन दोनों का जो अंतर होता है, डिफरेंस होता है, उसको क्या कहते हैं, बैंडविड्थ। तो ये बैंडविड्थ का, न्यू बैंडविड्थ का फॉर्मूला है, ये आपको याद रखना है। इससे एग्जाम में अभी railway JE के लिए तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप अगर इससे हाई लेवल में जाते हो और तो वहाँ पर आपके गेट वगैरह में इससे क्वेश्चन जरूर बनते हैं। बैंडविड्थ का जो फॉर्मूला बनता है रूट टू ऑफ वन की one upon N minus one of bandwidth. और यहाँ पर टाइम से आपका क्वेश्चन बन सकता है इसमें। टी आर यानी कि टाइम, जो उसका राइस टाइम और टी आर को बोलते हैं राइस टाइम। राइस टाइम अभी बताने वाला हूँ राइस टाइम क्या होता है। राइस टाइम होता है point three five upon bandwidth. उसके बाद यहाँ पर जो आपकी higher cut off frequency, lower जो कट ऑफ फ्रिक्वेंसी है उनका जो फॉर्मूला है, लोअर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी का फॉर्मूला होता है लोअर फ्रिक्वेंसी अपॉन में अंडर रूट टू की power one upon N minus one, और हायर के लिए यही जो फ्रिक्वेंसी है इसके साथ में ऐड हो जाती है। तो याद करने के लिए आपको परेशानी नहीं होगी, लोअर में डिवाइड हो रहा है, हायर में मल्टीपल हो रहा है। अब यहाँ देखिए, अगर हम जब एन की वैल्यू यहाँ पर हमने टू रख दी और थ्री रख दी तो एन की वैल्यू जो लोअर फ्रिक्वेंसी मिलती है one point six two five और यहाँ मिलती है वन पॉइंट नाइन टू। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि आपका जो एम्पलीफ मल्टी स्टेज Amplifier में लोअर आपकी जो कट ऑफ फ्रिक्वेंसी क्या होगी, एन बरा एन की वैल्यू टू पर, एन की वैल्यू थ्री पर, ये पूछ सकते हैं। तो ये वैल्यू आपको याद करनी है, नहीं तो आप डायरेक्ट इस वैल्यू में फॉर्मूले में रख के आप निकाल सकते हैं। उसके बाद हायर फ्रिक्वेंसी पूछे तो एन बराबर टू पर, एन बराबर थ्री पर, point six four, point five one. तो आप यहाँ पर देख रहे हैं क्या, वैल्यू रखने पर इसकी यहाँ पर फ्रिक्वेंसी का बढ़ रहा है, जबकि हायर में कम हो रहा है point six four, point five one. तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। In multi stage amplifier higher cut off frequency क्या है, F H decrease by under root में टू की पावर वन अपॉन माइनस वन। तो हायर में क्या होती है, डिक्रीज होती है इससे, क्योंकि देखिए हायर में क्या है, ये फॉर्मूला है, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, decrease point six four, point five one, इस तरह ऐसा है डिक्रीज होती जाती है। और लोअर कट ऑफ फ्रिक्वेंसी में इंक्रीज होती है बाय वन अपॉन रूट टू की power one upon N minus one, and जो इसकी फ्रिक्वेंसी है यानी कि बैंडविड्थ है वो डिक्रीज होती है किससे, टू की पावर अंडर रूट में टू की power one upon N minus one, क्योंकि जो आपके जो फ्रिक्वेंसी और जो बैंडविड्थ है एक दूसरे के अपोजिट होती है। तो अब बात करते हैं राइस टाइम के बारे में। राइस टाइम अभी बताया था, राइस टाइम यानी कि टी आर क्या बताया था, पॉइंट थ्री फाइव अपॉन में बैंडविड्थ ये होता है। यहाँ पर आपके एग्जाम में न्यूमेरिकल पूछ लिया जाता है, टी आर की वैल्यू दे दी जाती है, बैंडविड्थ निकालो, बैंडविड्थ की वैल्यू दी जाती है, टी आर निकालो, यानी कि राइस टाइम। तो एक सिंपल सा है, आप इसको याद करके रखिए। राइस टाइम क्या होता है, rise time of a single stage amplifier is defined at time taken by output to increase from ten percent to ninety percent of its final value, यानी कि उसके टेन परसेंट से नाइन्टी परसेंट तक पहुंचने में जो आपका वैल्यू होती है, यानी कि जो टाइम होता है उसको क्या कहते हैं हम, राइस टाइम। यानी कि टी वन से टी टू तक पहुंचने का जो टाइम होता है उसको क्या कहते हैं हम, rise time.
फॉर बेटर परफॉर्मेंस के लिए राइज टाइम कैसा होना चाहिए, must be smaller. Rise time जब आपका कम होगा तभी वो आपका सिग्नल क्या होगा, टेन परसेंट से नाइन्टी परसेंट पर पहुंच जाएगा। तो यहाँ पर आपका बेटर परफॉर्मेंस के लिए क्या चाहिए, राइज टाइम कैसा होना चाहिए, कम होना चाहिए। ये आपका एग्जाम में क्वेश्चन बनता है कि बेटर परफॉर्मेंस के लिए राइज टाइम कैसा होना चाहिए, must be smaller, must be greater. तो आपका सही आंसर क्या होगा, स्मॉलर। उसके बाद बात करते हैं हम डायरेक्ट कपल Amplifier के बारे में। डायरेक्ट कपल Amplifier ये भी क्या है, कपलिंग का एक मेथड है। तो इसका हम यूज़ क्यों करते हैं, इसका यूज़ कम करते हैं, it can DC and AC signal amplify दोनों के लिए यूज़ करते हैं। और इसका करते हैं लो फ्रिक्वेंसी पर। Any DC amplifier suffer from problem of drift due to ICO. ICO क्या होती है अपनी माइनॉरिटी कैरियर के कारण जो करंट होती है। उसके बाद नेक्स्ट है, it is also called a instrumentation amplifier and use in designing of measuring instrument के लिए हम यूज़ करते हैं डायरेक्ट कपल Amplifier. इसका यूज़ के लिए, इसके जो कहाँ कहाँ यूज़ हो रहे हैं अभी हम सारे आपको बताने वाले हैं आगे। उसके बाद नेक्स्ट है पॉपुलरली, इसकी यहाँ पर आपकी स्पेलिंग जो गलत हो गई है, P O P U L A L A R L Y. तो use D C amplifier in emitter coupled differential amplifier. इसका यूज़ हम कॉमनली कहाँ यूज़ करते हैं, एमीटर कपल्ड डिफरेंशियल Amplifier में हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये था आपका क्या डायरेक्ट कपल Amplifier. इसके बेसिकली सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा है आपका आरसी कपल्ड Amplifier, जो कि मैंने आपको बता दिया। अब हो गया डायरेक्ट कपल। इसके बाद में अभी आपका होता है एक और है ट्रांसफर कपल, जो कि आपका किसके लिए यूज़ करते हैं हम, पावर के लिए, पावर Amplifier और इम्पीडेंस मैचिंग के लिए। इसके बाद हम बात करने वाले हैं अब कैस्केड Amplifier क्या होता है, ठीक है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन यही बनता है, कैस्केड Amplifier क्या होता है, इसका गेन कैसे होता है, कैसे कनेक्ट करते हैं। तो दोस्तों जो आपका कैस्केड Amplifier होता है, कैस्केड Amplifier होता है, कैस्केड किसका, एक दो, मतलब कैस्केड में क्या होता है, कैस्कोड होता है क्या, जब दो स्टोज स्टेज को हम जोड़ दें, ठीक है, तो इस तरह से आगे भी स्टेज को जोड़ते जाएं तो वो क्या होता है हमारा कैस्कोड में, ठीक है। कैस्कोड में क्या होता है, सी ई होता है पहला, दूसरा होता है सी बी। यहाँ पर आप फिगर में देख रहे हैं, पहला लगा है common emitter mode. Common emitter mode में एमीटर कॉमन है, बेस एमीटर कप, और ये क्या है आपकी कलेक्टर। उसके बाद नेक्स्ट लगाया है कॉमन बेस यानी कि सी बी, सी बी का एक फिगर दिया है ये, तो दोनों को आपको देख सकते हैं, एक सी बी सी ई लगा है, एक सी बी लगा है। यहाँ पर आपकी जो कलेक्टर की जो करंट है आई सी, वो सी बी के लिए क्या काम कर रही है, एमीटर करंट का काम कर रही है, यानी कि यहाँ पर क्या हो रहा है, आई सी बराबर में आई ई, ठीक है, याद रखना। अब जो आपका कैस्कोड है इसमें आपका गेन पूछा जाता है, वोल्टेज गेन, करंट गेन, तो हम आपको बताने वाले हैं, अगर आप भूल जाएं तो आप कैसे निकालें, नहीं तो आप डायरेक्ट भी याद कर सकते हैं, ठीक है। तो बात करते हैं अब सबसे पहले जो आपकी ट्रांसकंडक्टेंस क्या होता है। ट्रांसकंडक्टेंस को हम जीएम से शो करते हैं और ये होता है ट्रांसकंडक्टेंस होता है आई अपॉन में बी, ठीक है, ट्रांसकंडक्टेंस होता है आई अपॉन बी। अब ट्रांसकंडक्टेंस आई, आई यानी कि जो लास्ट में आपकी जो करंट मिल रही है, क्या मिल रही है, आई सी टू वो।
और इनपुट, यानी कि इनपुट अपॉन आउटपुट होता है, तो ये क्या है, इनपुट में क्या है, बी एस, सप्लाई क्या दे रहे हैं, बी एस। तो यहाँ पर आउटपुट क्या है, आई सी टू, और इनपुट में क्या है, B S. I C two upon B S हमने क्या करा, आई सी वन से मल्टीप्लाई एंड डिवाइड किया। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं आई सी वन को लिख दिया हमने क्या, आई ई वन, क्योंकि जो आई सी बराबर है वो भी बताया हमने आई ई के बराबर है। जब आई सी आई ई के बराबर है तो हम आई सी को क्या लिख सकते हैं, आई ई वन। तो ये हो गया I C two upon I E one, और जबकि ये क्या हो गया I C one upon B S, यानी कि जो आई सी वन आउटपुट अपॉन इसका फोर, तो क्या होगा ये जी एम वन, यानी कि कंडक्ट ट्रांस कंडक्टेंस फर्स्ट, ठीक है। उसका बाद जो आपको ये पता है कि अल्फा अल्फा की वैल्यू क्या होती है, आई सी अपॉन आई ई होती है। तो जो आपका ट्रांस कंडक्टेंस बराबर हो गया alpha into G M one, या अल्फा की वैल्यू रख दीजिए जी एम बराबर beta upon one plus beta G M one. तो आपके ये फार्मूले निकल जाते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन जरूर बनते हैं। उसके बाद हम बात करने वाले हैं it is multi stage amplifier है, ठीक है। मल्टी स्टेज Amplifier है, आप देख रहे हैं एक तो सी ई यूज़ कर रहा है, दूसरा सी बी, तो ये क्या हो गया मल्टी स्टेज Amplifier है। Where C is followed by C B, C E is followed by C B, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है it is direct couple amplifier and can amplify D C always as well as wide range of A C signal को भी एम्पलीफाई कर सकता है ये, ठीक है। मेजर एप्लीकेशन क्या है, हायर फ्रिक्वेंसी Amplifier, किसकी, ये अभी जो आपको मैंने बताया है क्या है, कैस्कोड Amplifier. अब इसका एक न्यूमेरिकल अगर आपके एग्जाम में बनता है तो किस तरह, यहाँ पर एक Amplifier दिया है, दूसरा Amplifier दिया है, ये दोनों तरह के जोड़ दिए। यहाँ पर उन्होंने कहा है जो आपको पहले का गेन दिया है फोर मिली एम्पियर पर वोल्ट, ठीक है, फोर मिली एम्पियर पर वोल्ट गेन दिया है। यहाँ पर अल्फा की वैल्यू दे दी, फाइनल फाइंड करना है जी एम ऑफ, ठीक है, फाइनल निकालना है। तो जी एम क्या होता है, alpha of G M one, alpha की वैल्यू दी है, इसकी वैल्यू दी है, दोनों का मल्टीप्लाई कीजिए और आंसर क्या होगा, मिली एम्पियर पर वोल्ट, क्योंकि जो आपका जी, जी एम होता है वो क्या होता है, आई अपॉन बी। आई की वैल्यू क्या होती है एम्पियर में और इसकी वैल्यू क्या होती है वोल्ट, तो एम्पियर पर वोल्ट, और जो आपकी यूनिट दी हो उस हिसाब से आप लगा सकते हैं। तो क्या हो गया three point nine six milli ampere per volt. अब हम बात करने वाले हैं डार्लिंगटन Amplifier फॉलोअर, या इसी को कहते हैं सुपर बीटा ट्रांजिस्टर, ठीक है। अच्छे से ध्यान से समझना, इसके एग्जाम में बहुत ही सब कुछ जो इतना मैं आपको टॉपिक बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके एग्जाम में आपको जरूर क्वेश्चन बनते हैं। तो जो डार्लिंगटन Amplifier है, जो डार्लिंगटन एमीटर फॉलोअर है, सुपर बीटा ट्रांजिस्टर जिसको कहते हैं, ये मोड होता है कौन सा, सीसी मोड में हम इसको यूज़ करते हैं। सीसी यानी कि कॉमन कलेक्टर, और कॉमन कलेक्टर मोड में आपका जो गेन क्या होता है उसको कहते हैं हम गामा, और गामा बराबर क्या होता है वन प्लस बीटा, इतना याद रखिएगा अभी, ठीक है। सीसी मोड यूज़ करते हैं किसमें, तो आपका सबसे पहली बात तो दोस्तों इसमें जो क्वेश्चन बनता है कि जो डार्लिंगटन Amplifier फॉलोअर है ये इसमें कौन सा ट्रांजिस्टर का मोड हम यूज़ करते हैं। तो इसमें जो हम ट्रांजिस्टर का।
सीसी मोड यूज़ करते हैं, यानी कि कॉमन कलेक्टर। अब फिगर देखिए यहाँ पर, कॉमन कलेक्टर ट्रांजिस्टर, दूसरा कॉमन कलेक्टर ट्रांजिस्टर, इसका नाम दिया है टी वन, ये दिया है टी टू। कॉमन कलेक्टर है, कलेक्टर कॉमन है, यहाँ भी कलेक्टर कॉमन है, इन दोनों को कलेक्टर को कंबाइन कर दिया। यहाँ का जो ये क्या है, एमीटर, ये एमीटर इसकी जो करंट है वो दूसरे ट्रांजिस्टर की क्या बन रही है, बेस करंट, यानी कि आई ई वन बन रही है क्या, आई वी टू। तो इस प्रकार यहाँ पर आप देख लिया, ये इसका पूरा सर्किटरी है, ये बन गई है। अब यहाँ पर हम जब गेन की बात करेंगे, करंट गेन, करंट गेन क्या होता है, करंट गेन होता है आई ए आई बराबर में A I one into A I two, यानी कि पहले का करंट गेन इंटू दूसरे का करंट गेन। तो दोनों कौन से मोड यूज़ हो रहे हैं, सी सी। सी सी में करंट गेन क्या होता है, गामा, तो पहले का हो गया गामा वन, दूसरे का गामा टू, ठीक है, ये गामा है, गामा वन गामा टू। और गामा की वैल्यू क्या होती है, वन प्लस बीटा, तो पहले के लिए वन प्लस बीटा वन और वन प्लस बीटा टू। अगर दोस्तों इफ बीटा वन और जो बीटा इसकी वैल्यू है अगर लगभग एक बीटा हो जाए, ठीक है, तो क्या होता है, ए आई जो आपका गेन मिलता है वन प्लस बीटा का स्क्वायर, ठीक है। अगर बीटा की वैल्यू बहुत ज़्यादा हो तो क्या है, वन को हम ने-, नेगलेबल कर सकते हैं और जो आपकी करंट गेन मिलेगा क्या, वन प्लस, सॉरी बीटा का स्क्वायर, ठीक है, यानी कि बहुत ज़्यादा। और बीटा की वैल्यू कितनी होती है, बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए इसका जो आपको करंट गेन मिलता है वो कितना मिलता है, बहुत ज़्यादा ही। अब वोल्टेज गेन की बात की जाए, वोल्टेज गेन पहले के लिए तो दोस्तों आपको बताया सीसी मोड में वोल्टेज गेन कितना होता है, एक से कम, एक से कम के लिए हमने मान लिया point nine eight, point nine eight into point nine eight, तो लगभग आपको वोल्टेज गेन कितना मिल रहा है, एक से कम point nine six zero four. Transconductance की बात की जाए तो ट्रांसकंडक्टेंस क्या होता है, आई अपॉन we होता है, तो लास्ट में आपकी जो करंट मिल रही होगी output I U two upon V S, I E two upon V S, ये रखा, बेस करंट से मल्टीप्लाई डिवाइड किया, किस लिए, क्योंकि ये गामा बनाना है। तो ये तो हो गया जी एम, ये क्या हो गया गामा, और ये क्या बचा है, क्योंकि यहाँ पर आई ई वन बराबर में क्या थी, आई वी टू, जो आपको सर्किट में मैंने बताया था, आई ई वन बराबर में आई वी टू, ठीक है, यहाँ से इसकी वैल्यू यहाँ पर रखी है। तो यहाँ पर आपका जो फॉर्मूला क्या बन गया, जी एम बराबर में one plus beta two G M one, ठीक है। ये किसके लिए बना है, ये पता है ना आपको किसके लिए बना है, ये बना है डार्लिंगटन Amplifier, Darlington emitter follower या सुपर बीटा ट्रांजिस्टर, ठीक है, डार्लिंगटन एमीटर फॉलोअर के लिए बना हुआ है। उसके बाद हम बात करने वाले हैं कुछ इसके पॉइंट्स के बारे में। फर्स्ट पॉइंट है it is very high input resistance, कितना होता है, एक मेगा ओम से ज़्यादा होता है। क्यों होता है, इसमें मोड कौन सा यूज़ हो रहा है, सीसी। सीसी मोड में आपका इनपुट रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है, आउटपुट रेजिस्टेंस कम होता है। और यहाँ पर आपकी दो स्टेज यूज़ हो रही हैं, तो इस यहाँ पर भी आपका जो टोटल इनपुटेंस है बहुत ज़्यादा होगा, तो इसलिए क्या है, it is very high input resistance device है। नेक्स्ट पॉइंट है it is direct coupled amplifier and can amplify DC as well AC. Direct coupled amplifier है क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कोई भी कपलिंग डिवाइस नहीं लगी हुई है, तो ये क्या है, डायरेक्ट कपल आपकी Amplifier है। It It is popularly known as beta multiplier. Beta multiplier क्या होना है, क्योंकि आपका जो गेन हो रहा है वो कितना हो रहा था, बीटा स्क्वायर। पहले का जो गेन यानी कि बीटा, तो दूसरे का गेन बीटा, तो यहाँ पर टोटल गेन क्या बनना है, बीटा का स्क्वायर। ओवरऑल इसमें जो voltage gain after cascaded decrease, overall जो उसका वोल्टेज गेन होता है आफ्टर कैस्केडिंग के बाद कैसा हो जाता है, कम। कम आप देख रहे थे वोल्टेज गेन कितना मिल रहा था, point nine eight zero four something ये मिल रहा था। और ज़्यादा अगर एम्पलीफाई यानी कि नेक्स्ट डिवाइस लगाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, point nine eight into point nine eight तो क्या करेंगे और ज़्यादा कम हो रहा है। तो यहाँ पर वोल्टेज गेन क्या मिल रहा है हमें, कम मिल रहा है, जबकि करंट गेन इसमें ज़्यादा मिलता है। एडवांटेज क्या है, लार्ज करंट गेन, जो कि अभी हमने देखा करंट गेन बहुत ज़्यादा मिल रहा है, क्या, बीटा का स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद वेरी हाई इनपुट रेजिस्टेंस है, हाई इनपुट रेजिस्टेंस है, ये इसके एडवांटेज हो गए। अब डिसएडवांटेज की बात की जाए, leakage current of first transistor get amplified by second. अब डिसएडवांटेज ये है दोस्तों, अगर इसमें आपके दो मोड लग रहे हैं सीसी, जो आपका फर्स्ट ट्रांजिस्टर है वो कुछ एम्पलीफाई करेगा, अगर उसमें लीकेज करंट कुछ आ जाती है तो इसमें कपलिंग कैपेसिटर तो कुछ लगा हुआ है नहीं है जो कि उसको रिड्यूस करेगा, कम करेगा, हटा देगा। तो वो क्या करेगा, जो आपकी लीकेज करंट है वो दूसरे ट्रांजिस्टर में पहुंच जाएगी। दूसरे ट्रांजिस्टर में पहुंचने की वजह से ये क्या है, उसका डिसएडवांटेज है। क्या लिखा है, leakage current of first transistor get amplified by second transistor. वो सेकेंड ट्रांजिस्टर के द्वारा जो आपकी लीकेज करंट है वो भी क्या हो जाती है, एम्पलीफाई हो जाती है। So cascading of more than two transistor is practically not possible. इसलिए यहाँ पर आपका जो दो से ज़्यादा, दो से ज़्यादा हम यूज़ नहीं करते हैं क्या, आपका जो एमीटर कपल्ड है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करनी कर रहे हैं, हम दो से ज़्यादा, क्योंकि दो ही तक इसको हमने सीमित रखा है, क्योंकि इसमें जो आपकी लीकेज करंट है वो दूसरा ट्रांजिस्टर भी उसको एम्पलीफाई कर रहा है। अगर हम ऐसे ही तीसरी चौथी कंडीशंस में लगाते रहेंगे तो वो क्या होगा, एक कंडीशन ऐसी आएगी जब आपकी लीकेज करंट का मान बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब एक न्यूमेरिकल है जिसके आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, अल्फा की वैल्यू दी है, बीटा की वैल्यू एक दे दी गई है। उसके बाद तो करंट गेन निकालना है, ठीक है। करंट गेन क्या होता है, करंट गेन होता है वन प्लस बीटा का स्क्वायर। तो बीटा की वैल्यू आप लगभग देख लीजिए कितनी है, नाइन नाइन, तो ये हो जाएगा हंड्रेड और हंड्रेड का टेन की पावर फोर। इसी प्रकार जो आर आई होता है one plus beta square of R L, ये इसका फॉर्मूला। तो दोस्तों इसके अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं तो I hope आप इसको कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों दो important point, high frequency analysis of transistor is done by hybrid pi model, ठीक है। जो high frequency analysis of transistor का वो किसके द्वारा डन करते हैं, हाइब्रिड पाई मॉडल। और high frequency analysis of CB transistor is done by किसके बाद, सीबी ट्रांजिस्टर का हाई फ्रिक्वेंसी एनालिसिस के द्वारा करते हैं, ईवर्स मॉल मॉडल्स। तो केवल आपको ये दो याद रखना है, ईवर्स मॉड मॉडल और हाइब्रिड पाई मॉडल के बारे में, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं फीडबैक के बारे में और जो आपके amplifier के जितने भी क्लासिफिकेशन है क्लास ए क्लास बी और उनके बारे में बात करेंगे। साथ ही क्लिपर क्लैम्पर ये भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड कराऊंगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आओ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।